असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे खेरियों से होंगे आज मैं आप लोगों को मसाला राइस बनाना सिखाऊंगी एक नए अन्दास में तो आप लोगों ने पूरी डैसीपी को देखने और मुझे अपना फीड़वेक जरूर देन उसके बाद नेक्स्ट्रेप ट्माटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं अध्रक्रेसन की खुश्पू आना चुरूर हो चुकी है अब हम इसमें डाल देंगे लाल मुझे का पाउडर धनिया पाउडर गरम मसाला इसके इलावा काली मिर्चे और हस्पे जाइक का नमक इसके इल आफ्स गरता हो और मिर्चे बाद ने ब्यची की खुश्पूर आने अब हम इसमें आधर कब तक दही एड़ करतें की डही मियर्च की का ना परहाई दे ग Κा इर तृट ना चावल की सामने देना和 अब हम लोग इसकी मिक्सिंग बहुत जबरदस तरीके से करेंगे आप लोगोंने इसकी मिक्सिंग पर बहुत ध्यान देना है कि इसकी मिक्सिंग कैसे करनी है मसाला राइस बहुत जबरदस बनते हैं अब हम इसमें थोड़ा सा हरा दन्या डाल देंगे इसकी खुबसूरती में इजाफा होगा और बहुत ही खुश्बूदार ये हमारे त्यारों के अच्छी तरह से मैं इसको mix कर रही हूँ आप लोग देख रही होगे कितनी जबरदस तरीके से मैंने इसकी mixing की है और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्चे ठीक है तकरीबन आदा चमच कुटी हुई लाल मिर्चे डाल देनी है इसको अच्छी तरह से आप लोगोंने mix करना है mixing जबरदस्त किया करें ठीक है मैंने इसको mix कर दिया 10 मिनट के लिए इसको रखेंगे दम पे उसके बाद चलेंगे next step की तरफ 10 मिनट के बाद माशलास से दम आ चुका है हमारे मसाला राइस पिल्कु त्यार हो चुकी है एक नई अंदास में आप लोग देख रहोंगे कितनी जबरदस्त इनकी लुक है और बहुत जबरदस्त में इसकी मिक्सिंग कर दिया तो चलती है फाइनल रुक की तरफ फाइनल रुक आ चुकी है मसाला राइस हमारे त्यार हो चुकी है आप लोगोंने एक बार इस रेसीपी को ज़रूर ट्राय करने है और मुझे अपना फीड़बेक ज़रूर देने है अगर आप लोगों को रेसीपी पसंद आए तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इन्शाला कल न्यू रेसीपी के साथ हाजिर होंगी तब तक के लिए अलाहाफीज